हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के समक्ष यतीन्द्र मिश्र जी द्वारा लिखित एक रचना नौबत खाने में इबादत को लेकर उपस्थित हूँ। इस निबंध में उन्होंने मशहूर शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन के बारे में बहुत सारी रोचक बातें बतलाई है। नौबत खाने में इबादत से संबंधित कुछ वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, जहां पर मैंने इसके सारांश को समझाया है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो पाठ के आधार पर उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का चरित्र चित्रण करें, इसी प्रश्न के उत्तर को लेकर मैं आज आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ। तो चलिए आरंभ करती हूँ। बिस्मिल्लाह खां का चरित्र चित्रण। यतीन्द्र मिश्र जी ने अपने रचना नौबत खाने में इबादत शीर्षक निबंध में प्रसिद्ध शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के बारे में बहुत ही रोचक शैली में हर बात को प्रस्तुत किया है। इस निबंध के अध्ययन से उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के चरित्र की जिन विशेषताओं का पता चलता है वे इस प्रकार से हैं। पहला, सरलता व सादगी। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां बहुत ही सरल स्वभाव के थे। उनका जीवन सादगी से परिपूर्ण था। उन्हें विभिन्न विश्वविद्यालयों से मानद उपाधियां प्राप्त हुई, साथ ही उन्हें भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न भी प्राप्त हुआ। यह सब मिलने पर भी उनके जीवन यानी रहन सहन, विचारों में कोई परिवर्तन नहीं आया। एक बार उनकी एक शिष्या ने डरते डरते यह कहा कि अब तो आपको भारत रत्न भी मिल चुका है, यह फटी तहमद ना पहना करे। तो बड़े ही लाड से भरकर उन्होंने जवाब दिया, धत पगली, ई भारत रत्न हमको सहनैया पे मिला है, लुंगिया पे नहीं। तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जीवन सादगी से परिपूर्ण है। विभिन्न उपाधियों को, विभिन्न सम्मानों को पाने के बाद भी उनके मन में कहीं भी अहंकार की भावना हम नहीं देखते हैं। उनका जीवन, उनका रहन सहन सादगी से परिपूर्ण था। यहाँ तक कि वे घर में फटे लुंगी को भी पहनते थे। साधारणतः हम लोग क्या देखते हैं, जिन लोगों को बहुत सम्मान मिला होता है वैसे लोग अपने आप में दिखावा में आ जाते हैं। उनका जीवन फिर सीधा और सरल नहीं होता है। लेकिन उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जीवन जो है भारत रत्न जैसा सर्वोच्च सम्मान प्राप्त करने पर भी कैसा है, सादगी से भरा हुआ है। वो घर में फटी लुंगी पहनने में जरा भी संकोच नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनको जो भारत रत्न जैसा सर्वोच्च सम्मान प्राप्त हुआ है यह उनके शहनाई वादन पर हुआ है। उसका रियाज करना जरूरी है। अच्छे कपड़े पर उन्हें भारत रत्न जैसा सर्वोच्च सम्मान प्राप्त नहीं हुआ है। इस सत्य को वह भली भांति जानते हैं और यही कारण है कि वे आजीवन क्या किए? रियाज करते रहे। एक सच्चे सुर को पाने के लिए उन्होंने ईश्वर से प्रार्थना की। इस प्रकार की बातों से पता चलता है कि अनेकों सम्मान मिलने पर भी उन्हें गर्व और अभिमान छू तक नहीं गया। कहने का तात्पर्य है कि विभिन्न उपाधियों को प्राप्त करने पर, विभिन्न सम्मान को प्राप्त करने पर भी उनके हृदय में गर्व की भावना नहीं थी, अहंकार की भावना नहीं थी। उसके मन में किसी प्रकार का घमंड नहीं था, अभिमान नहीं था। उनके चरित्र की जो दूसरी विशेषता है वह है धार्मिक सौहार्द। इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, गंगा जमुनी संस्कृति के प्रतिनिधि। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां सच्चे मुसलमान थे। वे पांचों वक्त का नमाज अदा करते थे। मुहर्रम का उत्सव पूरे शोक, आस्था और भाव से मनाते थे। मुसलमान होकर भी वे जीवन भर काशी, विश्वनाथ और बालाजी मंदिर में शहनाई बजाते थे। वे गंगा नदी को हिंदुओं की भांति मैया कहते थे। जब वे कभी काशी से बाहर होते और उन्हें शहनाई बजाना होता तो कुछ समय के लिए विश्वनाथ और बालाजी की तरफ मुंह करके शहनाई बजाकर अपनी श्रद्धा प्रकट करते थे। इस प्रकार वे हिंदुओं और मुसलमानों की मिली-जुली संस्कृति के प्रतीक थे। यानी बिस्मिल्लाह खां के हृदय में धार्मिक सौहार्द देखने को मिलता है। वे मुसलमान थे, लेकिन मुसलमान होते हुए भी हिंदू धर्म के प्रति उनमें आस्था थी। गंगा नदी को मैया कहकर पुकारा करते थे, जैसे कि हिंदू लोग पुकारते हैं। इतना ही नहीं, काशी, विश्वनाथ मंदिर और बालाजी मंदिर, इनके प्रति उनके मन में गहरी आस्था देखने को मिलती है। यदि कभी ऐसा समय आया है कि उन्हें काशी से बाहर जाकर कहीं शहनाई बजाना पड़ा हो, तो वो क्या करते थे? कुछ देर के लिए विश्वनाथ मंदिर और बालाजी जो मंदिर है उनके तरफ मुख करके शहनाई बजाते थे, क्योंकि वे विश्वनाथ मंदिर और बालाजी मंदिर के प्रति क्या है, अपनी श्रद्धा व्यक्त करते थे। इस तरह से हम कह सकते हैं कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हिंदू धर्म और मुसलमान धर्म और उनकी संस्कृति की एकता के परिचायक थे। तीसरा, खुदा के प्रति अगाध आस्था। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां सच्चे मुसलमान थे। उनके हृदय में खुदा के प्रति सच्ची और गहरी आस्था थी। पांचों वक्त वाली नमाज पढ़ते हुए उनके हृदय में यही कामना होती कि खुदा एक सच्चा सुर बख्श दे। यानी बिस्मिल्लाह खां जीवन भर रियाज करते रहे, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने आप को पूर्ण नहीं माना। वे ईश्वर से ही प्रार्थना करते, वे खुदा से ही प्रार्थना करते थे कि ईश्वर उन्हें एक सच्चा सुर दे। तो वे जब पांच वक्त की नमाज पढ़ते हैं तो उनकी एक ही चाह है, एक ही कामना है, ईश्वर उन्हें एक सच्चा सुर दे। यदि कोई उनकी शहनाई वादन की प्रशंसा में सुभान अल्लाह कहता तो बिस्मिल्लाह खां कहते अल्हम्दुलिल्लाह। इस प्रकार वे अपनी प्रशंसा को खुदा को समर्पित करते थे, यानी उन्हें अपने ऊपर कभी भी गर्व नहीं हुआ। उन्होंने जो कुछ भी माना ईश्वर की देन माना है।
चौथा, सच्चा रियाजी। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां पक्के रियाजी थे। अपने जीवन के अंतिम समय तक वे शहनाई का रियाज किया करते थे। हमेशा शहनाई बजाना, वे कभी भी शहनाई का रियाज करना छोड़े नहीं। वे हमेशा शहनाई का रियाज करते थे ताकि उन्हें एक अच्छा सुर मिले। यतीन्द्र मिश्र ने लिखा है, शहनाई की इसी मंगल ध्वनि को बिस्मिल्लाह खां साहब अस्सी बरस से सुन रहे हैं, सच्चे सुर की नीमत। उन्होंने कभी भी खुद को पूर्ण नहीं माना। उन्हें अंत तक लगा रहा कि शायद अब भी खुदा उन्हें कोई सच्चा सुर देगा। वे खुद पर भी झल्लाए कि क्यों उन्हें अब तक शहनाई को सही ढंग से बजाना नहीं आया। इन बातों से पता चलता है कि वे सच्चे कला के उपासक थे। उन्होंने जीवन भर अपने साधना, कौन सी साधना जो है, अभ्यास साधना में कोई कमी नहीं आने दी। तो शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान ने अपने रियाज में कभी कोई कमी आने नहीं दी। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, कुछ काम करते हैं तो क्या कहते हैं कि उन्होंने सब कुछ सीख लिया, लेकिन मनुष्य तो आजीवन सीखता रहता है। हम सब भी आजीवन सीख रहे हैं। हम अपने आप को कभी पूर्ण नहीं कह सकते क्योंकि ज्ञान की कोई सीमा है ही नहीं। ज्ञान तो असीमित है, ज्ञान एक अथाह समुद्र की तरह है और हम सभी के पास जो ज्ञान है वह उसके एक बूंद के बराबर है। तो हमें भी उस्ताद बिस्मिल्लाह खां से यह प्रेरणा लेनी चाहिए कि हम भी आजीवन सीखते रहें। यदि कभी हमने अपने आप को पूर्ण मान लिया तो यह बहुत ही गलत बात है, क्योंकि इसके बाद हम तो कुछ सीखेंगे ही नहीं। तो सीखने की इच्छा हमेशा मन में होनी चाहिए, तो हमेशा कुछ ना कुछ सीखना भी चाहिए। जब हम सीखते हैं तभी हम ज्ञान भी प्राप्त करते हैं, जीवन में आगे बढ़ते हैं। पांचवा, रसिक और विनोदी स्वभाव। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां रसूलन बाई और बतूलन बाई की गायकी के रसिया थे। अपने ढेरों साक्षात्कारों में उन्होंने स्वीकार किया है कि संगीत के प्रति आसक्ति इन्हीं गायिका बहनों को सुनकर मिली है। तो नौबतखाने में इबादत रचना में यतीन्द्र मिश्र ने यह लिखा ही है। तो बचपन में ही उन्हें संगीत की प्रेरणा किससे मिली है? इन दोनों बहनों से, रसूलन बाई और बतूलन बाई से। ठीक इसी प्रकार वे कुलसुम हलवाइन की कचौड़ी वाली दुकान, वो हीरोइन गीता वाली और सुलोचना को ज़्यादा याद करते हैं। इसके साथ ही साथ बिस्मिल्लाह खां जी जो है वो सुलोचना नाम की हीरोइन और गीता वाली नाम की हीरोइन को बहुत पसंद करते हैं। इसके साथ ही कुलसुम हलवाइन की कचौड़ी को भी बहुत पसंद करते हैं और बड़े ही चाव से और बहुत ही प्रेम से वे इन सारी घटनाओं को क्या है बताते हैं, कब? अपने साक्षात्कार के दौरान। सुलोचना उनकी पसंदीदा हीरोइन रही थी। इनकी चर्चा से ही उनके गालों पर चमक आ जाती थी और लेखक ने बतलाया है कि जब भी कभी उन्होंने हीरोइन सुलोचना की चर्चा की है तो उनके चेहरे पर एक रहस्यमयी मुस्कुराहट के साथ क्या है, गालों में चमक आ जाती थी। वे कचौड़ी और जलेबी के शौकीन थे, इसलिए लेखक ने लिखा है वे स्वादी और रियाजी दोनों रहे हैं। छठा है फिल्म देखने के शौकीन।
उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को बचपन से ही फिल्म देखने का शौक था। बचपन से ही उस्ताद बिस्मिल्लाह खां फिल्म देखने के शौकीन थे। वे हीरोइन सुलोचना की हर फिल्म देखते थे क्योंकि सुलोचना उनकी पसंदीदा हीरोइन थी। उस वक्त सिनेमाघर के थर्ड क्लास के टिकट की कीमत थी छः पैसे। तो वे दो दो पैसे अपने मामा, नाना और मौसी से लेकर फिल्म देख आते थे। यानी दो पैसा मामा से लिया, दो पैसा नाना से लिया और दो पैसा मौसी से लिया। इस प्रकार कुल हो गए छः पैसे। और क्या करते थे, थर्ड क्लास का टिकट कटाते थे छः पैसे में और सिनेमा देखते थे। उन्हें फिल्म देखने का बुखार था। फिल्म देखने का बुखार था यानी वो खूब फिल्म देखने के शौकीन थे। इसे ही कहा गया है फिल्म देखने का बुखार। तो सात नंबर पॉइंट है भावुक स्वभाव। तो भावुक स्वभाव का अर्थ क्या है कि बिस्मिल्लाह खां हृदय से अत्यंत भावुक थे, भावुकता उनमें भरी हुई थी। तो भावुकता का अर्थ मैंने आप लोगों को बताया था कि जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे के दुख को देखकर क्या करता है, दुखी हो उठता है, व्यथित हो उठता है, उसके भावों की गहराई में वो डूब जाता है। ऐसे लोग क्या होते हैं, भावुक होते हैं। जो दूसरे के दुख को देखकर रोने लगते हैं, उनके आंखों में आंसू आ जाते हैं, ऐसे लोग भावुक होते हैं। तो बिस्मिल्लाह खां भी स्वभाव से भावुक प्रकृति के थे। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां भावुक स्वभाव के थे। उनकी भावुकता मुहर्रम में विशेष रूप से दिखाई देती थी। वे पूरे दस दिनों तक शोक मनाते थे। इन दिनों वे न तो शहनाई बजाते थे और न अन्य वाद्य। आठवीं तारीख को वे खड़े होकर शहनाई बजाते और दालमंडी में फातमान के करीब आठ किलोमीटर की दूरी तक पैदल रोते हुए नौहा बजाते हुए जाते थे। उनकी आंखें इमाम हुसैन व उनके परिवार के लोगों की शहादत में नम रहती थी। इस प्रकार हम उनमें एक सच्चे मानव और मानवीयता को देख सकते हैं। तो बिस्मिल्लाह खां का जो हृदय था वो भावुकता से परिपूर्ण था, हृदय में इंसानियत की भावना भरी हुई थी। यही कारण है कि मुहर्रम के दिनों में उनकी आंखें जो है भर आती थी। क्यों भर आती थी? इमाम हुसैन और उनके परिवार के शहादत पर, उनके बलिदान की बातों को सोचकर। तो ये है बिस्मिल्लाह खां के चरित्र की कुछ विशेषताएं। तो इन विशेषताओं को आप अच्छी तरह से समझें और फिर इसे आप ज़रूर लिख लें और उसके बाद ही याद करें। परीक्षा के लिए ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करती हूँ कि बिस्मिल्लाह खां का चरित्र चित्रण आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें और सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो अवश्य करें ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी इसका लाभ उठा सकें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। आपसे पुनः मुलाकात होगी एक नए वीडियो में। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।